नमस्कार। तो चलिए बच्चों, बिना टाइम वेस्ट किए हम आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। और हमारा आज का टॉपिक है हिंदी में संवाद लेखन और इंग्लिश में dialogue writing. तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, ध्यान से सुनिए, क्योंकि एक ही वीडियो में आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस का टॉपिक कवर हो जाएगा। और जी हाँ बच्चों, अगर आपको Vigyapan Lekhan, E-mail Lekhan, Sandesh Lekhan, औपचारिक पत्र लेखन, अनौपचारिक पत्र लेखन, कहानी लेखन या निबंध लेखन, Anuched Lekhan, यह सब कैसे किए जाते हैं, इनके क्या फॉर्मेट्स होते हैं, यह भी सीखना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक को प्रेस कीजिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, संवाद लेखन। तो बच्चों, संवाद को इजी लैंग्वेज में बोला जाता है बातचीत करना, ठीक है, दो या दो से अधिक लोगों के बीच में बातचीत। और संवाद को इंग्लिश में बोला जाता है कॉन्वर्जेशन या फिर डायलॉग्स। और लेखन यानी राइटिंग। जब हम अपनी बातचीत को लिख देते हैं तो उसे संवाद लेखन बोला जाता है और इंग्लिश में dialogue writing बोला जाता है। समझ में आ गया? अब अगर पेपर में, चाहे हिंदी का पेपर हो चाहे इंग्लिश का पेपर हो, samvad lekhan आ जाए या dialogue writing आ जाए तो हम कैसे करें? तो सबसे पहले, जैसे मैं अपनी हर वीडियो में बोलती हूँ, हम प्रश्न को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। अब संवाद लेखन है तो दो पात्रों के बीच में संवाद आएगा, दो या दो से अधिक पात्रों यानी कैरेक्टर्स। इंग्लिश में dialogue writing दो या दो से अधिक कैरेक्टर्स के बीच में डायलॉग लिखने को आएगा। तो आपको सबसे पहले प्रश्न में यह देखना है कि मुझे किन दो कैरेक्टर्स के बीच में अपना डायलॉग लिखना है, मुझे किन दो पात्रों के बीच में अपना संवाद लिखना है। फॉर एग्जाम्पल, आपके प्रश्न में आ जाए कि दो दोस्तों के बीच में संवाद लिखिए या फिर बच्चे और अध्यापक के बीच में एक संवाद लिखिए। तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपने कैरेक्टर्स को नाम देना होगा, अपने पात्रों को नाम देना होगा। और हाँ बच्चों, कभी कभी प्रश्न में पात्रों के नाम भी दिए गए होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, वह दे दे कि दो मित्रों के बीच में संवाद लिखिए, एक मित्र का नाम है टिंकू और एक का नाम है चिंकू। तो आपको अपना पूरा जो डायलॉग है, पूरा संवाद टिंकू और चिंकू के बीच में ही लिखना है, ठीक है। अगर प्रश्न में नाम नहीं दिया गया तो फिर आप अपनी तरफ से कोई भी दो नाम बना दीजिए। अगर बच्चे और अध्यापक के बीच में संवाद आ जाए तो आप बच्चे का कोई नाम दे दीजिए और अध्यापक में आप अध्यापक जी लिख सकते हैं। समझ में आ गया? नंबर 2, प्रश्न में कभी कभी यह भी दिया गया होता है कि संवाद आपको किस रिलेटेड लिखना है। फॉर एग्जाम्पल, वह दे सकते हैं दो बच्चों के बीच में या माँ और बेटी के बीच में खाने से रिलेटेड आप संवाद लिखिए। तो आपका जो पूरा संवाद है, पूरा डायलॉग है, वह माँ और बेटी आपस में खाने से रिलेटेड क्या बात कर रही हैं वही होना चाहिए। ठीक है। अगर प्रश्न में ना आपको विषय नहीं दिया गया, टॉपिक नहीं दिया गया, नॉर्मल लिखा हुआ है माँ और बेटी के बीच में संवाद लिखिए, तो फिर आप कोई भी विषय ले सकते हैं। जैसे माँ अपनी बेटी को समझा रही है कि पढ़ना क्यों ज़रूरी है, या फिर माँ और बेटी कहीं घूमने जा रहे हैं तो उससे रिलेटेड कोई बातचीत कर रहे हैं। ठीक है। तो अगर प्रश्न में विषय नहीं दिया गया कि आपको किस रिलेटेड संवाद लिखना है, तो आप कोई भी बात उसमें लिख सकते हैं, किसी भी बात से रिलेटेड वह संवाद, वह डायलॉग लिख सकते हैं। समझ में आ गया? इसलिए प्रश्न को देखकर कम से कम 1 या 2 मिनट के लिए अपने माइंड में ड्राफ्ट कीजिए कि मैं क्या लिखूंगी, इसकी शुरुआत क्या करूंगी, बीच में क्या लिखना है, और बातचीत का एंड भी होना जरूरी है। यह नहीं कि आपने बस बीच में छोड़ दिया और आपका संवाद हो गया। उस बातचीत का एंड कैसे करना है वह भी आपको लिखना जरूरी है। इसलिए आपकी एंड भी आकर्षक, आपकी एंड भी अट्रैक्टिव होनी चाहिए। सोचने के बाद फिर आप लिखना फटाफट स्टार्ट कर दीजिए। समझ में आ गया बच्चों? अब नेक्स्ट पॉइंट, हम जो संवाद लेखन में, जो dialogue writing में सेंटेंसेस लिखेंगे, वाक्य लिखेंगे, वह बहुत ज़्यादा लंबे नहीं लिखने हैं। हमें छोटे छोटे सेंटेंसेस लिखने हैं, छोटे छोटे वाक्य लिखने हैं, शॉर्ट एंड स्वीट सेंटेंसेस। ठीक है। सिंपल लैंग्वेज का यूज कीजिए, सरल भाषा का यूज कीजिए, बहुत ज़्यादा कठिन भाषा का यूज मत कीजिए। अच्छी भाषा लिखिए, स्पष्ट क्लियर भाषा लिखिए। ठीक है। और अगर आपको उस संवाद से रिलेटेड कोई मुहावरे आते हैं तो उन्हें ज़रूर डालिए। फॉर एग्जाम्पल, माँ और बेटी के बीच में कोई संवाद चल रहा है खाने को लेके, तो माँ ने जो है जलेबी बनाई है अपनी बेटी के लिए, तो बेटी क्या बोल रही है, अरे माँ आपने इतनी गर्मा गर्म जलेबी बनाई है, मेरे मुंह में तो पानी आ गया। ठीक है। आप ऐसे ही कुछ मुहावरे रेडी कीजिए। अगर वह उस dialogue writing से रिलेटेड या उस संवाद लेखन में फिट बैठ रहे हैं तो अपने मुहावरों को वहां पर ज़रूर यूज़ कीजिए। ठीक है। अपनी ग्रामर का, व्याकरण का बहुत ध्यान रखिए। जहाँ पर कॉमा आएगा, फुल स्टॉप आएगा, हिंदी में जहाँ पे पूर्ण विराम आ रहा है या प्रश्न सूचक चिन्ह आ रहा है, जो भी विराम चिन्ह आ रहा है उसको ध्यान से लगाइए। अगर आप अपने अच्छे से ग्रामर के साथ अपना संवाद लिखेंगे तो आपको फुल नंबर मिलने के चांसेस रहेंगे। समझ में आ गया?
बस इसी तरह से अपना संवाद लिखिए। और कभी-कभी प्रश्न में संवाद की वर्ड लिमिट आती है, सबसे इम्पोर्टेंट कि आपको इतने शब्दों में अपना संवाद लिखना है, तो आपको उतने ही शब्दों में अपना संवाद लिखना होगा। अगर प्रश्न में आ जाए कि 100 से 150 शब्दों में संवाद लिखिए तो आप उतना ही लिखिए। 5 से 10 शब्द ऊपर नीचे हो जाते हैं, लेकिन बहुत लंबा या बहुत छोटा मत लिख दीजिएगा, ठीक है। और अगर पेपर में वर्ड लिमिट नहीं आती, नॉर्मल आता है कि दो दोस्तों के बीच में एक संवाद लिखिए या फिर माँ बेटे के बीच में कोई संवाद लिखिए, तो आपकी जो आंसर पेपर होता है उसमें 1 या 1.5 पेज का आप अपना samvad lekhan कर सकते हैं, ठीक है। समझ में आ गया? तो बच्चों बस यही पॉइंट्स को ध्यान में रखकर अपना English में dialogue writing और samvad lekhan लिखिए। इन शॉर्ट, सबसे पहले ड्राफ्ट करना है, उसके बाद देखना है किन कैरेक्टर्स के, किन पात्रों के बीच में संवाद लिखना है, उसके बाद कोई प्रश्न में दिया तो नहीं गया कि किस रिलेटेड संवाद लिखना है, नहीं दिया गया तो अपनी तरफ से एक विषय बनाकर संवाद लिखिए, सेंटेंसेस को छोटा छोटा लिखिए, कोई मुहावरे वगैरह आते हैं तो ज़रूर डालिए, ग्रामर का, व्याकरण का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा, अपने विराम चिन्हों का ध्यान रखिए, जहाँ पर कोलन आना है, फुल स्टॉप आना है, हाइफन आना है, एक्सक्लेमेशन मार्क आना है। हिंदी में, English में, दोनों में व्याकरण और ग्रामर का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए। और अंत में बिल्कुल भी डरिए मत, आराम से सोच के अपना हर टॉपिक पेपर में दीजिए, ठीक है। Best wishes for your exams.